हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel study Mitra पर। दोस्तों आपके लिए मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ statue of unity के ऊपर। आपने ज़रूर इस बारे में पढ़ा होगा और थोड़ा सा मैं ये वीडियो जो है लेट लेकर आया हूँ, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों ये वीडियो। और इसके अंदर जो है हम सरदार वल्लभ भाई पटेल और statue of unity और उनसे संबंधित जो प्रश्न हैं जो एग्ज़ाम में आ सकते हैं, और निश्चित ही आप बोले सेंट्रल लेवल का या स्टेट लेवल का जो एग्ज़ाम दे रहे हो, अगर उसमें करंट अफेयर्स है टॉपिक में, तो इस टॉपिक से निश्चित ही आपके एग्ज़ाम में प्रश्न आ, आ सकता है। तो उसे हम लास्ट में Quiz के माध्यम से भी देखेंगे। तो ये टॉपिक आपका बहुत ही अच्छे से कवर हो जाएगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। आपका लाइक ही मुझे नए वीडियो के लिए प्रेरित करता है। तो दोस्तों लाइक ज़रूर कर देना अगर कमेंट ना कर पाओ तो, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा हो अगर कमेंट करना चाहते हो तो बता देना कमेंट करके। चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। और पहली जो बड़ी हेडलाइन, अब जो बड़े बड़े अक्षर देख रहे हैं, देखेगी दुनिया तो रह जाएगी दंग। दोस्तों दुनिया तो आश्चर्यचकित हो ही रही है, साथ में हम भी आश्चर्यचकित हैं इस बेमिसाल इंजीनियरिंग कारीगरी को देखकर। दुनिया की सबसे एक सौ बयासी मीटर ऊंची प्रतिमा देश की एकता और अखंडता का प्रतीक है। कितनी ऊंचाई है इसकी प्रतिमा की? एक सौ बयासी मीटर ऊंची प्रतिमा है ये। और यह प्रतिमा जो है हमारे भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री, जिन्हें लौह पुरुष के नाम से जानते हैं, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित हैं। किसे समर्पित है ये प्रतिमा जो है? हमारे भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को। और उन्हें लौह पुरुष कहा जाता है। और लौह पुरुष इसलिए कहा जाता है क्योंकि आज़ादी के बाद भारत जो है कई राज्यों में बट गया था, यानी कि रियासतों में बट गया था। उस समय रियासतें कहते थे। तो करीबन पाँच सौ बासठ रियासतें थीं। उनको एक धागे में पिरोकर वर्तमान भारत का स्वरूप तैयार करने का जो असंभव कार्य किया उन्होंने, इसलिए उनको लौह पुरुष कहा जाता है। आज़ादी के समय क्या अंग्रेजों ने सभी रियासतों को एक स्वतंत्रता दे दी थी कि वो चाहे तो पाकिस्तान में मिले या भारत में, या खुद का अपना अस्तित्व बना ले, ठीक है। अगर उस समय पटेल ने सभी रियासतों को एक साथ भारत में शामिल करने का, एक धागे में पिरोने का काम नहीं किया होता तो शायद भारत आज यूरोपीय देशों की तरह अलग-अलग देशों में भी बंट चुका होता। और इन सभी रियासतों को एक करने के लिए, सभी रियासतों को एक करने के लिए 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासती विभाग की स्थापना की गई थी, जिसका अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया था। तो इन सभी रियासतों को इन्होंने एक धागे में पिरोया, इसलिए इन्हें भारत का बिस्मार्क भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बिस्मार्क। दोस्तों बिस्मार्क कौन थे और इन्हें ये बिस्मार्क क्यों कहा गया, इस बारे में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना लिख के, ठीक है। अब हम थोड़ा सा इस प्रतिमा के बारे में बात करते हैं। एक सौ बयासी मीटर इस ऊंची प्रतिमा का शिलान्यास जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित है। जो दोस्तों मैं जो आपको ये अभी सारे जो लाइंस बोल रहा हूँ, इन्हीं से संबंधित Quiz में प्रश्न है। तो अगर आप ये लाइंस ढंग से सुन लेंगे तो आप Quiz के आंसर जो है फटाफट आपसे लग जाएंगे। तो आप मेरी बातों को थोड़ा ध्यान से सुनें, ठीक है।
एक सौ बयासी मीटर इस ऊंची प्रतिमा का जो शिलान्यास है वो सरदार पटेल की 138वीं वर्षगांठ के अवसर पर 31 अक्टूबर 2018 को पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। कब किया गया था? सॉरी, पीएम नरेंद्र मोदी नहीं, 31 अक्टूबर 2013 को नरेंद्र मोदी द्वारा तो किया गया था, लेकिन उस समय वह गुजरात के मुख्यमंत्री थे। क्या थे? गुजरात के मुख्यमंत्री थे और 138वीं वर्षगांठ के अवसर पर किया गया था 31 अक्टूबर 2013 को। ठीक है, 31 अक्टूबर 2013 को इस मूर्ति का शिलान्यास किया गया था। और 31 अक्टूबर 2013 को, यानी सॉरी 31 अक्टूबर 2013 को हम एकता दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? भारतीय राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं sardar vallabhbhai patel की स्मृति में। तो ये भी ध्यान रखना आप साथ में। और इसका जो उद्घाटन है वो भी 2018 के अंदर इसका उद्घाटन हुआ। कब? 31 अक्टूबर 2018 को। किसके द्वारा? पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा। अब वो प्रधानमंत्री बन चुके थे, प्रधानमंत्री हैं हमारे भारत के वर्तमान में। पहले मुख्यमंत्री थे जब शिलान्यास किया था प्रतिमा का, और जब उद्घाटन किया तो प्रधानमंत्री हैं। कब किया था? 143वीं वर्षगांठ के अवसर पर, sardar vallabhbhai patel की 143वीं वर्षगांठ के अवसर पर इस प्रतिमा का उद्घाटन किया गया। और इस प्रतिमा का जो निर्माण है वो प्रसिद्ध शिल्पकार राम वी सुथार की देखरेख में हुआ। और राम वी सुथार के अनुसार जो है इस प्रतिमा का जो निर्माण किया गया है वो सिंधु सिंधुकालीन सभ्यता के हिसाब से इस प्रतिमा का निर्माण किया गया है। मतलब उस समय की जो कला है उसको देखते हुए, ताकि इसको कई वर्षों तक जंग ना लगे, नुकसान ना पहुंचे, उस कला के हिसाब से इसका निर्माण किया गया है सिंधु सभ्यता कला के हिसाब से। तो इसके शिल्पकार कौन है? राम वी सुथार। और इसका निर्माण किस कंपनी ने किया है? जो इसका देख रेख का कार्य और निर्माण का कार्य जो कर रही है वो कौन कर रही है? Larsen and Toubro. इस प्रतिमा का जो निर्माण है वो लार्सन एंड टुब्रो, ये भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी है, उसके द्वारा ये किया गया है। और इस प्रतिमा के निर्माण में लगभग दो हज़ार नौ सौ नवासी टू नाइन एट नाइन करोड़ रुपए की लागत आई है। कितनी? दो हज़ार नौ सौ नवासी करोड़ रुपए की लागत आई इस प्रतिमा के निर्माण में। और इस प्रतिमा का निर्माण जो है गुजरात के नर्मदा जिले में sardar sarovar bandh से लगभग तीन किलोमीटर दूर एक बांध है जिसका नाम है साधु बेट। साधु बेट एक आइलैंड है, ठीक है, sardar sarovar bandh से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर है, उस पर ये प्रतिमा स्थापित है। और ये प्रतिमा दोस्तों विश्व की जो स्टेचू ऑफ लिबर्टी बहुत फेमस है अमेरिका के अंदर, ये देख रहे होंगे आप इसके अंदर इस फोटो में, इससे लगभग दुगुनी है। देखो इसकी हाइट कितनी है, तिरानवे मीटर, और अपनी statue of unity की हाइट कितनी, एक सौ बयासी मीटर, एक सौ बयासी मीटर, तो कितनी दुगुनी है, कितनी बड़ी है देखो, सोचो आप। आगे हम बात करते हैं, और इस प्रतिमा से पहले विश्व की सबसे ऊंची जो प्रतिमा थी वो थी चाइना के अंदर बुद्धा टेम्पल, बुद्धा का टेम्पल, बुद्धा का स्प्रिंग टेम्पल है भगवान बुद्ध का, वो था सबसे ऊंची प्रतिमा थी उनकी, करीबन एक सौ तिरपन मीटर की है, ठीक है, आप देख रहे होंगे इसके अंदर एक सौ तिरपन मीटर की है।
आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि StatueofUnity के जो अगर हम इसको आधार मिला लें, एक सौ बयासी मीटर तो इसकी ऊंचाई है, अगर हम इसमें इसका आधार भी शामिल कर लें तो इसकी जो हाइट हो जाती है वो कितनी हो जाती है, 240 मीटर हो जाती है। 240 मीटर अगर इसका आधार इसमें शामिल कर ले, बेस जो नीचे है अगर इसका आधार शामिल कर ले तो कितनी हो जाती है, 240 मीटर हो जाती है। हाइट कितनी है इसकी, एक सौ बयासी मीटर। अगर फीट में पूछ ले तो फीट का भी आप ध्यान रखना, पाँच सौ सत्तानवे फीट, ठीक है। अगर एक सौ बयासी मीटर जो ऊंचाई है अगर उसको फीट में पूछते हैं तो पाँच सौ सत्तानवे फीट, आधार सहित कितनी है, 240 मीटर। और आधार सहित अगर फीट में देखें तो 790 फीट है। और इसके अंदर जो दोस्तों है कई धातुओं का प्रयोग किया गया है इस प्रतिमा को बनाने में, ताकि जंग ना लगे, जैसे जस्ता हो गया, स्टील हो गया, कांसा हो गया, तांबा हो गया। और इस प्रतिमा के अंदर पिचासी प्रतिशत जो है तांबे का प्रयोग किया गया है। और इसके अंदर जो जस्ता जो मंगवाया गया वो राजस्थान के अंदर उदयपुर में स्थित हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड द्वारा इसमें जस्ता उपलब्ध करवाया गया है। इसमें करीबन 200 टन जस्ते का उपयोग किया गया है। कितना? 200 टन। और दोस्तों इस प्रतिमा के अंदर काफ़ी लोहा भी लगा था, तो काफ़ी लोहे की ज़रूरत भी थी इस प्रतिमा के निर्माण में, तो एक ट्रस्ट बनाया गया था, तो वो नाम भी आप ध्यान रखना, सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय एकता ट्रस्ट, ठीक है। ये लोहा जुटाने का कार्य किया था और देश के कई देश के कई विभागों से लोगों ने इस मूर्ति के निर्माण के लिए लोहा दिया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में कुछ और हम बात करते हैं। अब सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में थोड़ी सी और बात कर लेते हैं। इनका जन्म जो है इकतीस अक्टूबर को हुआ था और मृत्यु हुई थी पंद्रह दिसंबर को। इनकी पत्नी का नाम था झवेरबा पटेल। क्या था? झवेरबा पटेल। पिता का नाम था झवेर भाई पटेल, माता का नाम लब्धा। और किस राजनीतिक पार्टी से थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है अधिवेशन हुआ था कराची के अंदर, वहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे सरदार वल्लभ भाई पटेल? उन्नीस सौ इकतीस में कराची अधिवेशन में, ये भी ध्यान रखना। और उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत रत्न कब मिला है? उन्नीस सौ इक्यानवे में। और ये भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे। और बारडोली सत्याग्रह के दौरान इनको सरदार की उपाधि मिली थी। बारडोली सत्याग्रह के दौरान सरदार की उपाधि। बारडोली सत्याग्रह दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठाईस में गुजरात के अंदर हुआ था। किसानों द्वारा जो लगान दी जाती थी अंग्रेजों को, उस पर अंग्रेजों द्वारा लगभग तीस प्रतिशत टैक्स लगा दिया गया था। तो उसके विरोध में जो किसान लोग हैं वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में उसका विरोध किया और उसमें सफलता पाई। और इस सत्याग्रह के सफल होने पर वहाँ की महिलाओं द्वारा सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी गई थी। इन्होंने भारत की रियासतों के एकीकरण में प्रमुख योगदान दिया, ये मैंने आपको बताया अभी पहले शुरुआत में वीडियो के। और इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। चलिए दोस्तों अब हम Quiz की ओर बढ़ते हैं। काफ़ी चीज़ें मैंने आपको बता दी है इस वीडियो के अंदर और इन्हीं से संबंधित प्रश्न जो हैं वो हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, आप फटाफट से मेरे हिसाब से आंसर दे दोगे। StatueofUnity प्रतिमा का शिलान्यास कब किया गया था? थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं, एक मिनट।
StatueofUnity प्रतिमा का शिलान्यास कब किया गया था? तो इसका शिलान्यास किया गया था 31 अक्टूबर 2013 को। कब किया गया था? 31 अक्टूबर 2013 को। पहला ऑप्शन जो आ रहा है वो इसका सही आंसर है। साथ में टिक भी लगा दूंगा मैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी वर्षगांठ पर statue of unity प्रतिमा की आधारशिला रखी गई? सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी वर्षगांठ पर statue of unity की आधारशिला रखी गई? कौन सी? देखो यहाँ पर पूछ रहा है आधारशिला, यानी कि शिलान्यास कब किया गया है, तो वो किया गया है एक सौ अड़तीसवीं, एक सौ अड़तीसवीं वर्षगांठ पर शिलान्यास किया गया। 31 अक्टूबर 2013 को statue of unity, unity का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया? शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था? नरेंद्र मोदी। उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री थे नरेंद्र मोदी। StatueofUnity का निर्माण कार्य कब आरंभ हुआ? 31 अक्टूबर 2013 को। सिंपल सा है, फटाफट फटाफट आंसर दे सकते हैं अपन। StatueofUnity किस महापुरुष को समर्पित है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित है। स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। ठीक है, सिंपल से क्वेश्चन है, मैंने आपको सारे बता दिए हैं, हम फटाफट फटाफट कर लेते हैं। और StatueofUnity किस राज्य में स्थित है? StatueofUnity किस राज्य में स्थित है? गुजरात में स्थित है, नर्मदा जिले में। StatueofUnity की ऊंचाई कितनी है? StatueofUnity की ऊंचाई कितनी है? एक सौ बयासी मीटर ऊंचाई है इसकी। अगर इसको आधार, इसमें आधार शामिल कर लिया जाए अट्ठावन मीटर का, तो 240 मीटर इसकी ऊंचाई हो जाती है। StatueofUnity किस द्वीप पर स्थित है? StatueofUnity किस द्वीप पर स्थित है? साधु बेट द्वीप पर। ठीक है, sardar sarovar bandh से लगभग 3 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है ये द्वीप। तो StatueofUnity किस द्वीप पर स्थित है? साधु बेट द्वीप पर। StatueofUnity किसके द्वारा डिजाइन या अभिकल्पित की गई? राम वी सुथार के द्वारा। इसके जो डिजाइनर हैं वो हैं Ram V Suthar. Statue of unity का निर्माण किस कंपनी के द्वारा किया गया? StatueofUnity का निर्माण किया गया है लार्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा। StatueofUnity के बाद दूसरी सबसे बड़ी प्रतिमा, विश्व की दूसरी सबसे बड़ी प्रतिमा बुद्ध स्प्रिंग टेम्पल है। यह किस देश में स्थित है? यह है चीन में। StatueofUnity के निर्माण में कितने रुपए की लागत आई? StatueofUnity के निर्माण में कितने रुपए की लागत आई?
2989, 2989 करोड़ रुपए की लागत आई थी और लार्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। StatueofUnity प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है यदि उसका इसमें आधार भी शामिल किया जाए तो? अभी आपको मैंने बताया था कितना, 240 मीटर हो जाएगी अगर इसमें आधार शामिल कर दिया जाए तो। 31 अक्टूबर 2018 को सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी जयंती मनाई गई? देखो, जब सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का शिलान्यास हुआ तब तो मनाई गई थी 138वीं, और जब उद्घाटन हुआ है पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा 31 अक्टूबर 2018 को तो 143वीं मनाई गई। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर 2018। सॉरी, इसमें देखो दोस्तों गलत लिख रखा है ये थोड़ा सा, तो अभी जैसे राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया गया इसको हम ऐसे कर सकते हैं, तो 31 अक्टूबर 2018 को मनाया गया, और वैसे राष्ट्रीय एकता दिवस जो है 31 अक्टूबर को मनाया जाता है हर साल, ठीक है ना। थोड़ा सा इस क्वेश्चन के अंदर करेक्शन कर लेना। StatueofUnity के वास्तुकार कौन है? आर्किटेक्ट कौन है StatueofUnity के आर्किटेक्ट? वो है जोसेफ मेना। दूसरा ऑप्शन जो है वो सही आंसर है। StatueofUnity गुजरात के किस जिले में स्थित है? ये स्थित है नर्मदा जिले में, चौथा ऑप्शन। StatueofUnity किस बांध पर स्थित है? StatueofUnity किस बांध पर स्थित है? sardar sarovar bandh पर। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को मरणोपरांत भारत भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? ये किया गया 1991 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल को। नेक्स्ट है, StatueofUnity के निर्माण में 200 टन जस्ते का उपयोग हुआ जो किस राज्य से मंगाया गया? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड ने ये जस्ता जो है उपलब्ध करवाया था StatueofUnity के निर्माण के लिए, और यह आया था राजस्थान से, राजस्थान के उदयपुर से। तीसरा ऑप्शन जो है इसका सही आंसर है। 5 जुलाई 1947 को गठित रियासती विभाग का अध्यक्ष किसे बनाया गया? देखो रियासती विभाग के जो सचिव थे वो तो थे वीपी मेनन, ठीक है। पहला ऑप्शन जो है वीपी मेनन तो जो सचिव थे, और सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो है इसका अध्यक्ष बनाया गया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? सरदार वल्लभ भाई पटेल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे 1931 के अंदर कराची अधिवेशन में। सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के दौरान मिली? ये बताया था मैंने अभी आपको, 1928 में हुआ था बारडोली सत्याग्रह गुजरात के अंदर। उस दौरान वहाँ की महिलाओं द्वारा जो है इस आंदोलन के सफल होने के कारण इन्हें सरदार की उपाधि दी गई। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ठीक है। StatueofUnity प्रतिमा का कुल वजन कितना है?
Statue of unity प्रतिमा का कुल वजन कितना है? सत्रह सौ टन, सत्रह सौ टन है। Statue of Unity में कितने प्रतिशत तांबे का उपयोग किया गया है? इस प्रतिमा में पिचासी प्रतिशत तांबे का उपयोग किया गया है। ठीक है दोस्तों, ये था Statue of Unity के ऊपर वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा और आपकी एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा। और जो नए दोस्त हैं, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, लाइक करके बताएं। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।